तो लास्ट वीडियो में जैसी मैंने cs rank में तीन सौ अठारह की cs rank की स्ट्रीक बनाई, वैसी मेरे को बहुत सारे कमेंट आने लगे, ये तुम अपनी नो आईडी में क्यों बना रहे हो, हो सके तो रियल आईडी में बना के दिखाओ।
Good question.
इतने सारे कमेंट देखने के बाद मेरा भी दिमाग खराब हो जाता है। मैं भी सोचता हूँ क्या सच में पॉसिबल है हम अपनी रियल आईडी में स्ट्रीक बना सकते हैं, वो भी इस रैंक पे।
कैसे हो सकता है ये?
अब ये सुनने में तो बहुत अच्छा लगता है, लाइट मास्टर की रैंक पे cs rank की स्ट्रीक, वो भी तीन सौ प्लस। क्या ये सच में पॉसिबल है? क्या रियलिटी में ऐसा हो सकता है? इसको जानने के लिए मैं ट्राई करता हूँ cs rank में सौ प्लस स्ट्रीक बनाने का, वो भी अपनी रियल आईडी में एलाइट मास्टर की रैंक पे।
वाह,
इसको टेस्ट करने के लिए मैं जल्दी से अपने टीममेट बुलाता हूँ जो कि मेरे परमानेंट स्क्वाड में खेलते हैं, जिनके साथ हम मिलकर स्ट्रीक बना सकते हैं। और इसीलिए मैं सबसे पहले इनवाइट करता हूँ अपने परमानेंट स्क्वाड के मेंबर्स के, मेरा dynamic duo Zenex and then यहाँ पे since F life and then यहाँ पे U N G Aman A K ujjain gang, जिनके साथ मिलकर हमने स्ट्रीक बनाई थी। अभी जो हमारी स्क्वाड में हाईएस्ट रैंक का बंदा है वो है सिंस एफ एफ लाइफ, जो कि एक सौ बहत्तर की रैंक है एंड मेरी है एक सौ चालीस की, एंड साथ में सबसे कम रैंक है यू एन जी अमन की बत्तीस स्टार की। तो ये चैलेंज तो बिल्कुल भी आसान नहीं होने वाला है। मैं सबसे पहले कैरेक्टर स्किल लगाता हूँ और इसमें भी अपना परमानेंट कैरेक्टर स्किल जो कि है मेरा ए वन टू फोर के साथ ओथो A one two four and साथ में नेडिंग कैरेक्टर के लिए एलाइट एल्वरो एंड इतना सब करके हम गेम स्टार्ट कर देते हैं। पहला मैच स्टार्ट होता है, हम आते हैं क्लॉक टावर राउंड में और यहाँ पे मेरे पास है ए वन टू फोर यानी कि स्किल ब्लॉक एंड साथ में सामने तुम बंदे देख सकते हो। अभी हमारी पांच की स्ट्रीक लग चुकी है, ये मैंने बहुत पहले से लगा रखी थी। अभी मेरे सामने एक बंदा आता है जो कि जस्ट एक ही गोली का था, या सोने दिमित्री वाला बंदा था। तो पहले जाके मैंने जल्दी से इसको क्लियर कर दिया, ये किल चोरी कह सकते हो, बट हाँ किल चोरी करी मैंने। एंड then यहाँ पे सामने ड्रैगी से लोकेशन आ रही थी, मैंने नेट करा जल्दी से, नॉक आता है, ओथो से सबकी लोकेशन आ रही थी। एक बंदा भागने का ट्राई करता है, ऑलरेडी मैंने एक बंदे को नॉक ले लिया था एंड इसको सबसे पहले मैं क्लियर कर देता हूँ। अब सिर्फ दो ही बंदे बचे होते हैं, वन we to होता है मेरे सामने। मेरे को नहीं पता था, मैं यहाँ पे ऊपर जाने का ट्राई कर रहा था बट ये लोग तो डैमेज दिए ही जा रहे हैं। मैंने सोचा मेरे ऊपर पीछे से रश होगा इसलिए मैं जल्दी से नीचे आ गया, बट ये बंदे नीचे ही होते हैं और ये डायरेक्ट मेरे सामने आता है और उसने मेरे को बॉडी बॉडी के साथ खत्म कर दिया। बहुत ही आसानी से हम पहला राउंड हार जाते हैं, लेकिन अगले राउंड में मैं ए के फोर्टी सेवन लेता हूँ एंड साथ में यहाँ पे आ गया था मैं। इसने मेरी लोकेशन तो देख ली थी बट मैंने इसको हेडशॉट दिया है। दूसरा बंदा मेरे सामने आता है, क्लू वाला बंदा था, इसको मैंने हेडशॉट दिया। डबल किल तो मैंने खुद अकेले ही कर दिए यहाँ पे। अब ज्यादा नहीं, सिर्फ दो ही बंदे बचे हुए थे जिनको मेरे टीममेट खत्म कर देते हैं और ये राउंड तो हम देखते देखते जीत जाते हैं। मतलब बहुत ही आसान था हमारे लिए, बस हम पहला राउंड हार के, वरना ये मैच चार जीरो जाता। अभी नीचे एक बंदा होता है और यहाँ पे मैं जोश जोश में रश कर देता हूँ और यहाँ पे ये मेरे को नॉक ले लेते हैं। मतलब तीन बंदे थे यहाँ पे आसपास और तीनों ने नॉक ले लिया, बट कोई नहीं, ये राउंड भी हम जीत जाते हैं, टीममेट जिता देते हैं। बैक टू बैक दो राउंड जीतने के बाद हम थर्ड राउंड में आते हैं और यहाँ पे ओथो से सबकी लोकेशन आ रही थी, जो कि एक बंदा मेरे सामने था। मैंने जल्दी से नॉक करा इसको एंड नॉक करने के बाद मैं जल्दी से क्लियर उठाता हूँ, बट यहाँ पे और भी एक बंदा होने वाला है। अभी भी एक बंदा लाइव था जो कि हमारे स्पॉन पे आ गया था।
ये कैसे हो गया?
मतलब देख रहे हो ये बंदा कितना रोटेट कर गया था। ये बंदा अब जोन में जा रहा होता है, इसको लगा मैं इसके ऊपर रश करूंगा बट मैं देख के रश करता हूँ एंड then M P forty के स्प्रे के साथ फाइनली इसको भी खत्म किया और हम बैक टू बैक तीन राउंड जीत जाते हैं।
यहाँ तक सब कुछ ही बहुत बढ़िया जा रहा था और मैं बिल्कुल भी नहीं चाहता था कि इस मैच में कोई भी ट्विस्ट आए, बट फिर भी हमारे हाथ में नहीं है। हम जाते हैं अगले राउंड में और यहाँ पे मेरे पास थी ड्रैगन फ्रीज एंड साथ में फ्लैश फ्रीज। मैंने ड्रैगन फ्रीज भी फेंक दिया एंड फ्लैश फ्रीज फेंकने के बाद ये बंदा नॉक आ जाता है, बट सोने दिमित्री वाला था तो मेरे को इसको दोबारा से क्लियर करना पड़ता है। बट इसको जैसे ही मैं क्लियर करता हूँ मेरे एक टीममेट नॉक हो जाता है U N G Aman. But हमारे साथ सेंस थे, हम साथ में रश मारते हैं यहाँ पे और सामने की साइड हम जैसे ही जा रहे थे सामने की साइड दो बंदे बैठे हुए थे। मैंने सबसे पहले देख लिया था एक बंदे को हेड पड़ा, सबकी लोकेशन तो आई रही होती है। मैं ए वन टू फोर फेंक देता हूँ बट ये बंदा भाग जाता है भाई, यहाँ पे नहीं होता है, दूसरी साइड होता है दीवार के, जो कि लास्ट ही बंदा था, मैंने इसको देख लिया था। Then यहाँ पे एम पी फोर्टी का स्प्रे पड़ता है और फाइनली ये बंदा खत्म हो जाता है। इसी के साथ हमारा पहला गेम बुया हो जाता है एंड इस बुया के साथ हमारी कंप्लीट हो जाती है सिक्स की स्ट्रीक। बट मैं तुम्हें दिखाऊंगा अगले मैच में। अगला मैच बहुत ही ज्यादा इंटेंस हो गया था। मेरे को बिल्कुल भी टाइम नहीं मिलता है इस मैच को स्टार्ट करने के लिए, मतलब हम जैसे ही रेडी क्लिक करते हैं मैच स्टार्ट हो जाता है। और तुम रैंक देख सकते हो, सामने वाले बंदे एलाइट मास्टर के थे, मतलब बिल्कुल भी नूब लॉबी नहीं है, एकदम हार्ड लॉबी थी हमारे सामने। मैंने ब्लॉक करा इसके स्किल, then दो शॉट दिया मैंने इसको, ये बंदा नॉक हो जाता है। बट मेरे टीममेट भी दो नॉक हो जाते हैं। इतने में ही एक और एनिमी ऊपर आता है जिसको मैं और अमन मिलकर साथ में नॉक ले लेते हैं। एंड इसके बाद एक एनिमी नीचे की साइड से बॉम्ब कर रहा था, मैंने इसको देख लिया। मैंने जैसे इसको देखा दो शॉट में मैंने इसको नॉक कर दिया। बट मेरे सारे के सारे टीममेट्स पता नहीं कैसे नॉक हुए जा रहे थे। मेरी भी एच पी कम हो चुकी थी, मैं वहां पे रुका नहीं, इसकी वजह से मेरा टीममेट मर जाता है। एंड अब मेरे साथ हो जाता है वन वर्सेस वन। मेरे सामने एक बंदा है जो कि जस्ट मेरे सामने ही है, बट इसके पास दिक्कत यह है कि जे वन एट है और मेरे पास है छोटू गन। मतलब छोटू गन की रेंज इतनी तो है नहीं, बट उसकी रेंज बहुत ज्यादा है, इसलिए वो बंदा बहुत चालाक बन रहा था, बहुत लॉन्ग में ही फाइट ले रहा था मेरे से। लेकिन फिर जोन का जो सर्कल होता है वो बन जाता है। एंड अब मेरे को यहाँ पे जे वन एट चाहिए थी, मेरे को मिलती है U N G one की लूट से, जो कि यहाँ पे नॉक पड़ा हुआ है। जैसे ही जी एटीन मिलती है मेरे को, मैं सामने वाले बंदे को हेडशॉट ही हेडशॉट देता, दो सेवेंटी एट के हेड लगते हैं। Then यहाँ पे मेरे पास एक ड्रैगन फ्रीज होती है, कब थी मेरे पास पता नहीं लगा, बट यहाँ पे इसी के साथ देखते ही देखते क्लैश हो जाता है, मतलब वन वर्सेस फोर हो गया।
सिस्टम पार देंगे।
लेकिन अभी पिक्चर बाकी थी, मतलब ट्विस्ट आना बाकी था। सामने वाले एनिमीज भी इतने नूब नहीं थे, ये सेकंड राउंड में अपना रिवेंज लेते हैं, मतलब हेडशॉट ही हेडशॉट मार के इतनी जल्दी राउंड खत्म करा पता भी नहीं लगा। सिर्फ इसी राउंड में नहीं, अगले राउंड में भी आने के बाद ये लोग सीधा हमें नॉक लेते हैं। हमारे दो टीममेट्स तो ऐसे ही नॉक हो जाते हैं और पता नहीं कैसे, लेकिन ये लोग बहुत अच्छा हेडशॉट मार रहे थे और हेड तो मतलब देखते ही हेड। अभी यहाँ पे देखो क्या होता है, सामने दो बंदे होते हैं, मैं नेट करने का ट्राई करता हूँ और नेट के लिए दोनों बच जाते हैं। जैसे ही मैं इसको डैमेज देने का ट्राई करता हूँ कहीं से हेडशॉट पड़ता है मेरे को और मैं नॉकडाउन हो जाता हूँ।
अरे हो भाई दोस्तों हैकर है अभी।
और मेरे दो ही टीममेट बचे होते हैं, जिनमें से एक और टीममेट नॉक हो जाता है, U N G one knock हो चुका था, बट सिंस एफ एफ अभी भी अलाइव है।
बढ़िया बढ़िया। ये लड़की बहुत दोस्ती है, लड़की है, लड़की
सो देखते हैं यहाँ पे क्या कर सकते हैं क्या नहीं। वन we to है इसके सामने, एक बंदा तो नॉक हो चुका है, बट यहाँ पे जैसे सामने गया आखिरी वाला बंदा होता है और उसको क्या ही प्यारा हेडशॉट दिया, मतलब टू एटी वन का हेड लगता है और उसके साथ ही बंदा खत्म हो जाता है।
सब लूट लो
इसी के साथ हम एक और राउंड जीत जाते हैं और स्कोर इक्वल हो जाता है।
क्या बात है, क्या बात है, चलिए शुरू करते हैं।
बट then अगले राउंड में एकदम से ही कैंपिंग होनी स्टार्ट हो जाती है।
अरे भाई तीन सौ तीस बंदा
ये बंदे एकदम ही रोटेट कर जाते हैं, एक बंदा तो जस्ट मेरे पीछे रोटेट हो गया, मेरे ने बताया मेरे को, और ये जस्ट बंदा मेरे पीछे ही आने वाला है, इतना मेरे को पता लग चुका था। जैसे ही बंदा मेरे सामने आया था मैं इसको नॉक कर देता हूँ और उसका पोवर्ड हो जाता है। मैंने इसको देख लिया था, इसने मेरे को नहीं देखा, बट मैं अपने टीममेट को कवर देता हूँ। वहाँ पे किल चोरी तो कह सकते हो, बट मैंने कवर बहुत प्यारा सा दिया था। Then एक और बंदा होता है जो कि मेरे टीममेट को भी नॉक लेता है और मेरे को भी नॉक लेता है। भाई ये एनिमी क्या खेल गया, मतलब हेडशॉट ही हेडशॉट मारे इसने और हम दोनों का ही पोपट कर दिया। अब यहाँ पे एक ही टीममेट बचा रहता है सामने, तो यहाँ पे हमारे टीममेट बहुत आसानी से खत्म कर देते हैं। हम यहाँ पे तीन और एक कर देते हैं राउंड को। अब ये लास्ट वाला राउंड हम जीतेंगे या हारेंगे नहीं पता। मैं स्मोक वाली ट्रिक यूज करता हूँ और एकदम से रश करता हूँ इसके ऊपर। और मेरे को पता था इस बंदे के पास शॉर्ट रेंज की गन है नहीं, इसलिए बंदा भागी जा रहा था। मैं इसको जल्दी से नॉक ले लेता हूँ। Then यहाँ पे एक और बंदा मेरे को दिखता है जो कि इधर से आ रहा था, इसको भी हेडशॉट दिया, ये बंदा भी नॉक हो जाता है। यहाँ तक मेरे डबल किल हो जाते हैं। मैं सोचता हूँ आप क्वाड्रा कर देते हैं, चाहे कुछ भी हो। एक बंदा और दिखता है मेरे को, मैं बिना देखे रश कर देता हूँ, बट यहाँ पे एक नहीं दो बंदे होते हैं। दूसरा बंदा ओरियन बन जाता है, मैं एक को नॉक लेता हूँ। अब यहाँ पे ट्रिपल हो चुका था। ये लास्ट वाला बंदा भी यहीं पे होता है, इसको भी मैं खत्म करता हूँ। एंड देखते देखते ये गेम हमारा बुया हो जाता है एंड साथ में हमारा एस भी हो चुका था। हमारे हो जाते हैं यहाँ पे लाइट मास्टर पे one forty one star complete and साथ में सिक्स की स्ट्रीक भी कंप्लीट हो जाती है।
क्या बात है।
लेकिन अगले मैच में आने के बाद हमारे साथ कुछ ऐसा होता है, हमारी टीम एकदम से वीक पड़ जाती है और सामने वाले बंदे पता नहीं कैसे लेकिन बहुत अच्छा कमबैक कर रहे होते हैं। ये लोग बैक टू बैक हमें डिफीट करते हैं, मतलब एक ही राउंड डिफीट करा, अभी हम तीन राउंड जीत चुके हैं। बट यहाँ पे सामने तगड़े बंदे आ रहे थे भाई, क्योंकि लाइट मास्टर की रैंक है और यहाँ पे आते ही नॉक ले लिया इसने मेरे को। लेकिन हमारे एक टीममेट ने दिमित्री लगा रखी थी तो ये इजी पीजी मेरे को रिवाइव कर देता है और मैं इसको नॉक कर देता हूँ। जैसे ही मैंने इसको नॉक करा, यहाँ पे मैं भी नॉक हो जाता हूँ, बट यहाँ पे मेरा टीममेट भी नॉक पड़ा हुआ है। मैं इसको रिवाइव करता हूँ जल्दी से एंड then इसके बाद सिर्फ एक ही बंदा होता है तो वो भी खत्म हो जाता है। एंड then इसके बाद हम बुया कर लेते हैं ये गेम भी और यहाँ हो जाते हैं हमारे सेवन स्ट्रीक कंप्लीट। देखो ऐसा चलता रहा तो हम सौ की स्ट्रीक भी बहुत आसानी से बना देंगे, लेकिन तुम्हें पता है ट्विस्ट तो आना ही है और यहाँ पे ट्विस्ट है हैकर। मैं अगले गेम में आ चुका था और यहाँ पे आने के बाद मेरे को सबसे पहले नेट मिलता है एंड नेट का बहुत अच्छा यूज़ करा मैंने। यहाँ पे बंदा दिखता है मेरे को ड्रैगी से और एक ही नेट में इसको नॉक करा एंड ये जैसे ही नॉक होता है इसके पीछे वाला बंदा भी आने का ट्राई करता है, बट वो सेंटोनी लगा के रहता है। लेकिन फिर हम पहला राउंड जीत जाते हैं। अब अगले राउंड में जाती है मैंने जाती ही इतनी गंदी गलती कर दी, ये बंदा जो होता अकेला मेरे को नॉक करता है, सामने सारे बंदे नॉक हो जाते हैं बट ये अकेला बंदा मेरे तीन टीममेट को नॉक करता है बैक टू बैक। भी यहाँ पे सिर्फ U N G M N alive है एंड then जैसे ही सामने जाता है ये दूसरा बंदा मतलब बहुत अच्छा खेला था सामने से, उसका एस था, बट यहाँ पे यूएनजी अमन ने बहुत ही आसानी से इसको नॉक कर दिया एंड उसके बाद ही हम ये राउंड भी जीत जाते हैं। देखो ऐसे हमने तीन सौ की स्ट्रीक बनाई है तो यहाँ पे सौ की स्ट्रीक तो बहुत आम बात है मतलब हमारे लिए, बट यहाँ पे बनेगी नहीं बनेगी ये मेरे को नहीं पता,
मार और मार मुझे, मार और मार मुझे।
ये तो मेरे को नहीं पता। बट यहाँ पे जाते ही मैंने नॉक ले लिया था, बट इसका टीममेट आता है इसको रिवाइव करने के लिए। मैं वॉल तोड़ना यहाँ से स्टार्ट कर देता हूँ। मेरे को पता था ये दोनों ही यहीं पे होंगे एंड दोनों को एम करके मैंने यहाँ पे नॉक करा एंड इसके बाद हम ये राउंड भी जीत जाते हैं बैक टू बैक तीन राउंड। हमारा एम यही था हम जल्दी जल्दी राउंड खत्म करें जिससे हमारी स्ट्रीक बहुत जल्दी पुश हो, बट यहाँ पे होगा नहीं होगा ये मेरे को नहीं पता। एलाइट मास्टर की रैंक है, आम बात नहीं है यहाँ पे विन करना, मतलब Grandmaster थोड़ा ही कम है। फिर भी let's see यहाँ पे क्या होता है। मेरे पास थी एम पी फोर्टी, मेरे सामने बंदा आता है, मेरे को पता था आएगा, बट हेडशॉट दिया मैंने इसको बहुत ही आसानी से और हेड देने के बाद ही नॉक हो जाता है। अब यहाँ पे सिर्फ दो ही बंदे अलाइव बचते हैं, टू we to है हमारे सामने, जिसमें से कि एक बंदा नॉक होता है। लास्ट वाला एनिमी एकदम ही राइट में होता है तो वो वहां से उतरने का ट्राई कर रहा था, बट मैं नेट करता हूँ, नेट लगता नहीं है, मेरे को समझ भी नहीं आया वो बंदा किधर चला गया, बट बाद में पता लगता है वहीं पे था। मेरा टीममेट जाता है उसको खत्म करने एंड then यहाँ पे ये मैच भी हम विन करते हैं। यहाँ हो जाती है हमारी एट की स्ट्रीक।
और और और।
इस गेम के बाद हमारे एक टीममेट का नेट थोड़ा सा स्लो था इसलिए वो ग्रुप लीव कर देता है एंड हम उसको दोबारा से ऐड करते हैं, बट नेट स्लो है तो थोड़ी बहुत दिक्कत हो सकती है। अब देखते हैं क्या होता है हमारे साथ अगले गेम में।
Yeah, yeah, yeah.
देखो डर का माहौल तो है क्योंकि किसी भी गेम में कभी भी यहाँ पे हैकर आ सकता है। मेरे को नहीं पता हम ये स्ट्रीक कहाँ तक ले जाएंगे, बट जहाँ तक हम ले जा सकते हैं हम लेकर जाएंगे। ऐसा भी नहीं कि ये बंदे बहुत नूब है हमारे सामने, बट यहाँ पे ये थोड़े से मतलब नूब है हमारे लिए क्योंकि हमारे स्क्वाड ज़्यादा प्रो है, अभी इनसे तो ज़्यादा प्रो है, बट ये लोग हमें हरा भी सकते हैं अगर हम थोड़ी सी भी लूज खेलते हैं। तो यहाँ पे लाइव एग्जाम्पल देखा, ये थोड़ा सा एम मैंने उसको दिया एंड then उसने मेरी खोपड़ी उड़ा दी थी। मतलब ऐसा हेडशॉट मारा होगा उसने या फिर ए डब्ल्यू मारा होगा पता नहीं, बट मैं कवर देता हूँ अपने टीममेट को। सिंस बचा हुआ था, मैं जल्दी से इसको नॉक लेता हूँ। अब मेरे सामने हो चुका है वन वर्सेस वन। जोन यहाँ पे छोटा हो चुका था और ये बंदा चालाक बन रहा था वुकोंग से। मेरे पास थी ब्लॉकर, मैंने ब्लॉक करा स्किल एंड then headshot दिया। बहुत ही प्यारा हेड के साथ ही बंदा खत्म हो जाता है।
झुक के रहना पड़ेगा मेरे आगे।
तुम में से बहुत बंदे दिमित्री को हेट करते होगे, बट दिमित्री एक बहुत ही यूजफुल कैरेक्टर है और वो तुम यहाँ पे देख ही सकते हो। यहाँ पे हम जाते हैं सामने की साइड और जैसे ही हम जाते हैं हम दो बंदे नॉक हो जाते हैं। हालांकि सामने वाले भी नॉक होते हैं बट हम तीनों ही नॉक हो जाते हैं, हम चारों नॉक हो जाते हैं, बट सिर्फ एक दिमित्री की वजह से हम सब रिवाइव हो जाते हैं और सामने वाली टीम एकदम ही बैकफुट पे चली जाती है। उनको समझ में नहीं आता क्या करना है, उनका एक बंदा रोटेट करता है, बट बहुत ही आसानी से हम ये वाला राउंड जीत जाते हैं क्योंकि हमारे पास दिमित्री था और उनके पास दिमित्री नहीं था। थ्री जीरो का स्कोर हो जाता है यहाँ पे। Then यहाँ पे मैं इधर से रोटेट करता हूँ, दो बंदे मेरे सामने आते हैं जिनमें से कि एक की तो मैं स्किल ब्लॉक कर देता हूँ, then दूसरा बंदा ट्राई करता है मेरे ऊपर रश करने का, बट जैसे ही मैं नेट करता हूँ ये भाग रहा था, बट मैंने इसकी लोकेशन देख ली थी, मुझे पता था कंटेनर के पास जाएगा। मैंने नेट किया और नेट करते ही बंदा नॉक हो जाता है। मैंने इस राउंड में डबल किल कर दिए थे, इसके बाद कोई दिक्कत होती नहीं है, इजी पीजी हम ये मैच भी बुया कर जाते हैं और यहाँ पे हो जाती है हमारी नाइन की स्ट्रीक कंप्लीट।
सही पकड़े हैं।
जैसे जैसे हमारी यहाँ पे स्ट्रीक बढ़ रही थी वैसे वैसे हमारी रैंक भी बढ़ रही थी और हमारी फाइनल स्ट्रीक टेन की हो जाती है, तुम यहाँ पे देख ही सकते हो। एंड अब इसके बाद क्या होने वाला है मेरे को नहीं पता, बस मेरे को डर लग रहा था कि हैकर ना जाए। अब अगले मैच में हैकर तो नहीं आते, बट सामने एक ऐसी स्क्वाड आ जाती है जो कि इतना अच्छा खेल रही होती है, हमें भाई बुरी तरीके से मारा। मतलब पहला राउंड तो इतना गंदा मारा मैं बता नहीं सकता, मतलब दिखा भी नहीं सकता। बाकी दूसरे राउंड में हम जैसे ही रश करते हैं, मैं अकेला जाता है यहाँ पे एंड जाके मैंने टू शॉट दिया। Then यहाँ पे मैंने एक फ्लैश फ्रीज किया, ये मेडिकेट मार रहा होता है, मैंने इसको देख लिया था। एंड then जैसे मैं ऊपर जाता हूँ रश करने के लिए, दिखता है मेरे को, दो शॉट दिया, मैंने उसको नॉक करा। इतने में मेरे सारे के सारे टीममेट्स ऑलरेडी नॉक हो चुके थे। मैंने जल्दी से नॉक करा इस बंदे को, जैसे मैंने एक बंदे को खत्म किया सामने वाले बंदे आते हैं और मेरे को भी खत्म कर देते हैं। हम बैक टू बैक दो राउंड विन करते हैं, मतलब हारते हैं। एंड इसके बाद हम जैसे तीसरे राउंड में जाते हैं, मैं भी नॉक और ये भी नॉक, बट यहाँ पे मेरा कोई टीममेट आता नहीं है मेरे को रिवाइव करने के लिए। यही सबसे बड़ी बकवास बात होती है इस मैच की, कोई भी रिवाइव करने आता नहीं है। जैसे यू एन जी मेरे को रिवाइव करने आया, सामने यहाँ पे ये बंदा आता है, मेरे को क्लियर ले लेता है। एंड अब इसके बाद सिर्फ एक ही टीममेट बचा था हमारा, जो कि अमन था, क्योंकि यहाँ पे सारे के सारे टीममेट्स नॉक हो चुके थे। पता नहीं क्या ही खेल रहे थे मेरे टीममेट्स, कोई भी बंदा अच्छे से नहीं खेल पा रहा था। ये लोग बैक टू बैक नॉक दिए जा रहे थे और मैं और अमन ही खेल पा रहे थे। बट इसके बाद हम ये राउंड भी हार जाते हैं, तीन जीरो हो जाता है। मैच थोड़ा सा सीरियस हो गया था क्योंकि हम तीन राउंड बैक टू बैक हार चुके थे। अगर हमें कम बैक करना है तो हमें कुछ भी करके राउंड्स निकालने पड़ेंगे और इसीलिए मैंने डिसाइड करा कि कोई भी पहला नॉक नहीं देगा। इतना सब बोल के हम आते हैं अगले मैच में, मतलब राउंड में। और यहाँ पे आने के बाद अगर कम बैक करना था हमें तो हमें कुछ ऐसा ही खेलना था साथ में मिलके। सामने वाले बंदे पता नहीं क्यों लेकिन बहुत ही गंदा रश कर रहे थे हमारे ऊपर। ऐसा लग रहा था इन बंदों में बिल्कुल भी डर नहीं है। एक बंदा तो बेखौफ होकर ऊपर चढ़ चुका था, बट सबकी लोकेशन आ जाती है जब एक बंदा नॉक आता है। जैसे ही बंदा नॉक आता है मैं इधर जाके देख ही रहा होता हूँ, इतने में यहाँ पे लेफ्ट से मेरे को पड़ती है, सॉरी राइट से, और अचानक से बंदा मेरे सामने आता है, पता भी नहीं लगा कब इसने मेरे को नॉक किया। बट मेरा टीममेट आता है, दिमित्री लगाता है और मैं रिवाइव हो जाता हूँ। एंड अब मेरी बारी थी इसके ऊपर रश करने की। मैं सीधा जाता हूँ, एम पी फोर्टी भर दी मैंने इसको, back to back M P forty भरी एंड then यहाँ पे ये बंदा भी नॉक हो जाता है। एक ही एनिमी बचा हुआ था जिसको मैं एम टेन लेके खत्म करता हूँ एंड में, और इसके बाद ये राउंड भी हम जीत जाते हैं। मतलब पहला राउंड हम जीत चुके हैं और कमबैक होगा नहीं होगा अभी तो नहीं पता, बट पहला राउंड हम जीत चुके हैं। अगले राउंड में आते ही यहाँ पे एक बंदा ऐसे रश मारता है जैसे उसको कोई डर ही नहीं है। एकदम उसने तात्सुया लगाया और तुमने देखा क्या ही रश मार रहा है। उसके पास जोसेफ था, इसकी वजह से मेरी स्किल ब्लॉक कोई काम की थी नहीं उसके ऊपर, और ये भाग जाता है दोबारा से पीछे। मेरे को पता लग चुका था क्योंकि फ्लैश फ्री से डैमेज नहीं आया, इसका ड्रैक ही आ रहा था मेरे पास। अब मैंने सोचा इसको ले लेते हैं जल्दी से। बिल्कुल मैं यही करने के लिए दोबारा से जाता हूँ एंड then मैंने इसको बॉडी बॉडी करके नॉक कर दिया। पता नहीं क्या कर रहा था ये बंदा यहाँ पे। ये बंदा नॉक हो जाता है, बट जैसे ही ये बंदा नॉक होता है इसके दूसरे टीममेट आने स्टार्ट हो जाते हैं। ये बंदा पता नहीं क्या लेके आया था, फुकोंग लेके आया था, इसके पास एक्सएमेट भी है। जैसे मैं इसको नॉक करने जाता हूँ ये मेरे को हेडशॉट देता है और बहुत ही जल्दी नॉक कर देता है। मतलब बंदे बहुत तगड़े हैं भाई सामने। लेकिन अब हम यहाँ पे बैक टू बैक दो राउंड जीत चुके थे और अगले राउंड में आने के बाद थोड़ी बहुत कैंपिंग होती है। सामने वाले भी बहुत गंदा कैंप करते हैं, हम भी कैंप करते हैं क्योंकि सबको ही राउंड जीतना था। एंड यहाँ पे जीतने के लिए थोड़ी बहुत कैंपिंग तो चलती है cs rank में। बहुत देर बाद एक बंदा निकलता है राइट से और मैं इसको नॉक निकाल लेता हूँ। जैसे ही मैंने इसको नॉक लिया मेरे दो टीममेट नॉक हो जाते हैं बैक टू बैक। बट जैसे ही मैं पीछे से गया क्लियर कर रहा, मैं मौके का फायदा उठा के इसको नॉक कर देता हूँ। बट मेरा एक और टीममेट नॉक हो जाता है जो कि यू एन जी अमन था। वो कैसे नॉक हुआ पता नहीं लगता मेरे को। और मेरे सामने हो जाता है वन we one, मतलब ये बंदा तीन नॉक होते हैं, मेरे सामने वन we one होता है। अब ये चाहे तो रिवाइव भी कर सकता है बट मैं इसको रिवाइव करने दूंगा नहीं। और ये रिवाइव करने का ही ट्राई करता है, बार बार भाग रहा था मेरे सामने से। ये वही तात्सुया वाला बंदा होता है जो कि बहुत ही रश कर रहा होता है। बट यहाँ पे अब देखो मैं क्या करता हूँ, मेरे पास थी एम पी फोर्टी, मेरे को पता है रिवाइव कर रहा होगा एंड ये रिवाइव ही कर रहा था। मैं सामने गया, स्प्रे दिया मैंने एम पी फोर्टी का एंड बहुत ही ईजी पीजी खत्म हो जाता है। राउंड हो जाता है थ्री थ्री का इक्वल। यहाँ तक सब कुछ बढ़िया जा रहा था और हम ये मैच बहुत आसानी से जीत भी सकते थे। बट यहाँ पे फिर कुछ ऐसा होता है जो कि बिल्कुल ही अनएक्सपेक्टेड था। हम अगले राउंड में रश मारने जाते हैं, मैंने सबको बोला हम यहाँ से रश करेंगे और जैसे ही हम जाते हैं हमारा एक टीममेट जाते ही नॉक देता है, जेनेक्स नॉक देता है, जिसको रिवाइव करने के चक्कर में हमारे सारे टीममेट्स आते हैं पीछे की साइड। बट यहाँ पे रश होता है हमारे ऊपर, मैं स्किल ब्लॉक करता हूँ, मैंने एक बंदे को नॉक लिया। अब एक बंदे को जैसे ही नॉक लिया रश होता है, हम इसको भी नॉक लेते हैं। दो बंदे मैं बैक टू बैक नॉक ले लेता हूँ, आगे पीछे हर तरफ से नेट आना स्टार्ट हो जाता है। यू एन जी वन बच जाता है एंड मैं बच जाता हूँ। एंड में हमारे दो टीममेट ऑलरेडी नॉक हो चुके हैं, मतलब यहाँ हमारे सामने टू we to होता है। बट दिक्कत वाली बात ये होती है मेरे को बिल्कुल भी लोकेशन नहीं पता। मैं अपने टीममेट को कवर देने के लिए जाता हूँ इधर की साइड से, बट पीछे से मेरे को डैमेज पड़ता है। अब ये कैसे आया पीछे से पता नहीं लगा और यहाँ से भी मेरे को डैमेज पड़ता है, पता नहीं कहाँ से डैमेज पड़ा। और यहाँ पे टीममेट को भी खत्म करते हैं और देखते ही देखते हम ये मैच हार जाते हैं, मतलब एकदम से ही सब कुछ खत्म हो जाता है। और ये सब होता है मेरे एक टीममेट की वजह से जिसका नाम जेनेक्स था। ये अच्छा नहीं खेल पाया, इसकी वजह से यहाँ पे हम हार जाते हैं ये मैच। मतलब थ्री we four match हो चुका था ऐसा कह सकते हो। बट कभी कभी सबका दिन खराब होता है और यहाँ पे मैं पता लग गया कि स्ट्रीक बनाना पॉसिबल नहीं है।
देखो ये तो अच्छे बंदे थे इसलिए हम हार गए, बट बाई चांस अगर हम ये मैच जीत भी जाते हैं इसके बाद हैकर आना स्टार्ट हो जाते हैं। और हैकर कैसे आते हैं तुम यहाँ पे देख ही सकते हो। मतलब अगला गेम हमने जैसे स्टार्ट किया था स्ट्रीक टूटने के बाद ही वहीं हैकर आ गया था हमारे सामने। और यहाँ पे तुम देख ही सकते कमी नहीं है बिल्कुल भी हैकर्स की, मतलब इस रैंक पे तो बिल्कुल भी कमी नहीं है। आर पार पड़ रहे थे हमारे ऊपर और, और साथ में इमोट भी पड़ने स्टार्ट हो चुके थे, जिसके बाद हमारी स्ट्रीक क्या बनेगी, हम मैच भी नहीं जीत पा रहे थे। मतलब बैक टू बैक एक गेम में नहीं बहुत गेम में हैकर्स आए थे। वन फोर्टी सिक्स की रैंक हो चुकी थी और अगले गेम में ऐसे ऐसे हैकर्स आ रहे थे, मतलब खड़े खड़े मार रहे थे वो यहाँ पे एस पे एस तुमने देखा यहाँ पे। सो I hope कि तुम्हें अभी तक समझ में आ चुका होगा कि इस रैंक पे स्ट्रीक बनाना क्यों पॉसिबल नहीं है और क्यों हम यहाँ पे नूब आईडी में बनाते हैं और वो भी सीजन का वेट करके। सो I hope कि तुम्हें सब कुछ समझ में आ चुका होगा। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।